अगर दूसरों के मुकाबले देरी से सफलता मिलती है तो उदास मत होइए मेरे यार, क्योंकि छोटे घर जल्दी बन जाते हैं और महल बनने में टाइम लगता है। नमस्कार दोस्तों, मैं राजकुमार आप सभी का आपके अपने pvr study class में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज आपका पार्ट नंबर छब्बीस है जो आप पढ़ रहे थे आइडेंटिटी मीन्स सर्वसमिका। जो लाइनें अभी मैंने कहा उसके बारे में आपने कुछ गेस किया, बाद में करना। कुछ लोग दूसरे से कंपेयर करके बहुत उदास हो जाते हैं। अगर मैं खुद को बताऊं तो हमारे साथ पढ़ने वाले जो भी टेंथ ट्वेल्थ में थे, लड़का हो या लड़की हो, वो सब ले ले खिला होता है, मतलब समझ रहे हो, उनके सबकी शादी भी हो गई, बच्चे भी हो गए अधिकांश लोग के। मैं देख पा रहा हूँ दो हज़ार इक्कीस की बात बताऊँ, मतलब अधिकांश मैं बात बोल रहा हूँ, सबकी नहीं। तो क्योंकि उसमें से किसी का, अधिकांश लोगों का कोई टारगेट नहीं था बड़ा। कुछ लोगों का बस इतना ही टारगेट था कि कोई ना कोई नौकरी मिल जाए, बस ज़िंदगी इतना ही है। कुछ लोगों का तो कोई टारगेट ही नहीं था, जो भी गांव, विशेष रूप से गांव से ही थे, गांव में ही रह गए, उससे आगे कहीं नहीं गए, कुछ भी नहीं किए, ना घर वाले ने कुछ सजेशन दिया ना कुछ किए। तो बहुत सारे रीज़न होते हैं। अब हमारे दिल में कुछ और है, हमें देश और दुनिया समाज के लिए कुछ करना है, और उसका नतीजा है कि आज तीन लाख से अधिक छात्रों ने चैनल सब्सक्राइब किया और लगभग बीस करोड़ दर्शक हो चुके हैं अब तक यूट्यूब पे। आप जाके अबाउट में देखना वहाँ पे। हाँ, तो भाई अगर कुछ बड़ा करना है, कुछ बड़ा लक्ष्य है, कुछ बड़ा टारगेट है अपने लिए, देश के लिए, समाज के लिए, तो फिर टाइम तो लगेगा ना। अब अगर हम भी वही टेंशन में रहें कि भाई ये सब बड़ी तरक्की कर लिए, कभी कभी जाते हैं तो लगता है ये लोग तो बड़ी तरक्की कर लिए, हम ही पीछे हैं, है ना। तो आप लोग भी इस तरह से किसी से अपनी कंपेयर ना करें, अन्यथा कुछ मिलने वाला है नहीं और जो मिल रहा है वो भी गड़बड़ हो जाएगा। चलिए, x minus seven का होल क्यूब का प्रसार कीजिए, मतलब इसका क्या करना है, एक्सटेंशन करना है। फार्मूला अभी जो मैंने बताया था पिछली क्लास में, अगर आपने देखा था, तो माइनस वाला इसमें लगेगा, a minus B का होल क्यूब इक्वल क्या हो जाएगा, a cube minus b cube minus three a b और a minus B. ये क्या है, इसका सूत्र है। इसी में क्या करना है, हमें रख देना है और इसका क्या कर देना है, एक्सटेंशन कर देना है। इसमें दो तरह का सूत्र होता है, एक प्रसार का होता है, एक गुणनखंड का होता है। तो क्या है ये, गुणनखंड है कि प्रसार का है? भैया ये प्रसार का ही है ना, बताओ क्या है। चलिए फार्मूला ठीक है, इसी में हमें इनके मान रख देने हैं, जो भी आएगा इसका क्या हो जाएगा, प्रसार हो जाएगा। यहाँ पर ए की जगह पर एक्स रखोगे, बी की जगह पर सात रखोगे, तो इधर से कोई मतलब है नहीं, लेकिन फिर भी मैं एक बार लिख देता हूँ, x minus seven का होल क्यूब इक्वल, जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ x रखोगे तो x का क्यूब माइनस b की जगह पर सेवन रखोगे तो सेवन का क्यूब माइनस थ्री इंटू ए, अगर ए की बात करें तो ए का मतलब एक्स और बी, बी का मतलब सेवन, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस सेवन। बात समझ में आई? ये इनका क्या हो रहा है, एक्सटेंशन हो रहा है, प्रसार हो रहा है। आगे समझते चलो, एक्स का क्यूब क्या होगा बताओ सभी। एक्स का क्यूब एक्स ही होगा। आ, मुझे देखना भी पड़ता है कि कहीं बफरिंग वगैरह तो कुछ नहीं कर रहा, नहीं गड़बड़ हो जा रहा हो। चलो तो ये एक्स का क्यूब हो जाएगा माइनस सात का क्यूब जानते हो, सात सत्ता उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस होगा, माइनस तीन सत्ते इक्कीस एक्स और ये एक्स माइनस सेवन। ये कैसे हो गया इसके बारे में मैं बहुत बार चर्चा कर चुका हूँ, क्या बताऊँ, नहीं जाने दो। चलो भाई ये करना है, ये इसका ये मतलब है। अब इसे फाइनल कर लो, एक्स का क्यूब प्लस, अरे प्लस कहाँ से हो गया, माइनस है सो माइनस ही रहेगा। इक्कीस एक्स का एक्स में गुणा करोगे तो इक्कीस एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस इक्कीस एक्स का गुणा सात में करोगे तो सात एक कम सात, सात दूना चौदह, एक सौ सैंतालीस और एक्स, मतलब इक्कीस का सात से गुणा करोगे तो सात एक कम सात, सात दूना चौदह, एक सौ सैंतालीस हो गया, साथ में एक्स था वो एक्स लग गया। अब इसे थोड़ा क्रम से लिख लेंगे, सबसे बड़ी घात सबसे पहले, उसके बाद जो उससे छोटी घात है, फिर उसके बाद जो सबसे छोटी घात है। कुछ लोग सोचेंगे ये तो तीन सौ तैंतालीस उधर ही कुछ और लिखा था, इधर ही कुछ और, तो ये फोर दो तरह का बनता है, चाहे ऐसे बनाओ चाहे वैसे बनाओ। ये आप इसे लिख लो, नोट कर लो, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसमें देखो कितने क्वेश्चन हैं, फोर भी इसमें बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, तो कोई दिक्कत नहीं, छाप लो आप लोग। चलो कुछ गड़बड़ भी हुआ है काय में, हम्म जो लास्ट वाला था ना ये माइनस है, ये भी माइनस है, एक सौ सैंतालीस एक्स ये प्लस में आएगा बाबू, क्योंकि क्यों प्लस में आएगा, क्योंकि माइनस इक्कीस एक्स है और माइनस का सात एक्स है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, बाकी सब ठीक है। हाँ ये तो माइनस ही रह जाएगा। चलो इस तरह के और भी जो भी क्वेश्चंस हैं आप लोग कर लेंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और जल्दी करिए, देर मत करिए, बहुत जल्दी करिए। ओके चलें फिर आगे बढ़ें। चलो इसमें अलग एक और भी देता हूँ, उसे भी ध्यान दो भैया, समझो, कोशिश करो इधर साइड में थोड़ा समझने की। दो माइनस वाई का होल क्यूब, इसे तो कर ही लोगे, अब इसमें तो कोई बीमारी है नहीं कि ना कर पाओ, इसको भी कर लोगे ना। चलो बताओ कितना आएगा इसका। फार्मूला तो मिटाना है नहीं क्योंकि उसी में फिर से इसको रगड़ना है, हाँ समझ रहे हो ना, बार बार पटके रहो इसी फार्मूले में रख रख के, बस हो गया आ गया, मतलब समझ रहे हो। एक बार आपको सूत्र रखना है, मतलब लिखना है, याद करना है, उसको बार बार यूज करना है। चलो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इसको भी बताऊं, तो चलो मैं इसको भी बता देता हूँ। देखो समझो, जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ दो रखोगे तो भैया ये दो हो जाएगा माइनस, जहाँ इसमें बी है वहाँ इसमें वाई रखोगे और घात वैसे ही रहेगी। ए की जगह मैंने बताया दो रखना है तो दो हो गया, बी की जगह मैंने बताया वाई रखना है तो वाई हो गया, जो तीन है वैसा ही रहेगा। ए की जगह दो रखना है, बी की जगह वाई रखना है, ए की जगह दो रखना है, बी की जगह वाई रखना है, ठीक है। दो का क्यूब मतलब आठ, वाई का क्यूब मतलब वाई क्यूब, तीन दूना छः वाई और ये दो माइनस वाई, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फाइनल में आठ माइनस वाई का क्यूब माइनस सिक्स वाई का टू में मल्टीपल होगा तो ये ट्वेल्व वाई और ये minus six y minus y, minus minus का मल्टीपल प्लस हो जाता है, सिक्स वाई का square. Do you understood and understand, मतलब समझ में आ रहा है ना? चलो ये हो गया आठ माइनस वाई का क्यूब और माइनस ट्वेल्व वाई, हाँ इसका तो कोई मतलब ही नहीं है। इसे सीक्वेंस से कर लो, सीरियल से कर लो, मतलब सबसे बड़ी घात वाला सबसे पहले, अक्सर ऐसे ही हम लिखते हैं, और सबसे छोटी घात वाला सबसे बाद में। तो सबसे बड़ी घात है भैया किसकी, y का क्यूब, याद रखना माइनस है पहले तो माइनस के साथ ही लिखोगे, प्लस सिक्स वाई का स्क्वायर और ये माइनस ट्वेल्व वाई, मतलब इसे घटते क्रम में लिख देते हैं। ये चीज़ आपको विशेष ध्यान देना है। लेकिन कभी भी आंसर में सबसे पहले माइनस का चिन्ह लगा के नहीं छोड़ते हैं, ये गलत गड़बड़ माना जाता है, गलत। तो ये हमें प्लस करना है। प्लस कैसे हो सकता है, जब इसमें हम माइनस वन से मल्टीपल करें। लेकिन ऐसा तो है नहीं कि दादा है इनमें कर दें बाकी किसी में ना करें। जो भी रूल होगा सबके लिए होता है, पूरे देश के लिए होता है, घर का कोई नियम होता है पूरे घर के लिए होता है। वैसे अगर इसमें कुछ से गुणा करेंगे ना तो पूरे में करेंगे, सब में, सब में करेंगे। तो माइनस वन से गुणा करेंगे सब में तो क्या हो जाएगा पता है आपको, सारे चिन्ह उल्टे हो जाएंगे, जो माइनस है प्लस, जो प्लस है वो माइनस। तो भैया ये हो जाएगा प्लस वाई का क्यूब और ये हो जाएगा माइनस सिक्स वाई का स्क्वायर और ये हो जाएगा प्लस ट्वेल्व वाई और ये हो जाएगा माइनस का एट। ये सारी कहानी बदल जाएगी। लिख लो चाहे तो स्टार्टिंग में इसमें प्लस लगाना या नहीं लगाना। चलो छाप लो।